आप सभी का बहुत स्वागत है दोस्तों। Thank you, thank you so much for joining us. दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल का आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you friends. So guys welcome. सुबह का आज इस वक्त दस बज के पैंतीस मिनट हो रहा है और हम लोग अभी निफ़्टी के बारे में बात कर रहे हैं। और दोस्तों निफ़्टी के बारे में बात करने का जो कोर पर्पज़ है वो ये अभी निफ़्टी फ्लैट चल रहा है और अभी नेगेटिव में था फिलहाल, इससे कुछ समय पहले तक थर्टी थर्टी फाइव पॉइंट। यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बॉटम बेस क्रिएट हो रहा है निफ़्टी का, जो कि ten thousand nine hundred thirty five का है, यानी कि दस हज़ार नौ सौ पैंतीस पर निफ़्टी कहीं ना कहीं एक मजबूत सपोर्ट को क्रिएट कर रहा है डेली चार्ट्स पर। और आज चूंकि हम सभी को पता है लास्ट ट्रेडिंग डे है नवंबर सितंबर मंथ का, क्वार्टर एंड हो रहा है आज, हाफ ईयरली एंडिंग है, यानी कि सितंबर हाफ ईयरली जो होती है उसकी आज लास्ट डेट है, क्वार्टर सितंबर क्वार्टर आज लास्ट डेट है और मंथ की लास्ट डेट है, यानी कि मंडे ऑनवर्ड नया मंथ स्टार्ट होना, यानी कि नई कैंडल बनेगी, नए इन्वेस्टमेंट शुरू होंगे, क्वार्टरली न्यू कैंडल क्रिएट होगी, फॉर्मेशन स्टार्ट होगा और साथ ही साथ जो हाफ ईयरली कैंडल होगी वो भी मंडे ऑनवर्ड से नई स्टार्ट होगी। सो, मुझे यहाँ से लगता है कि यहाँ आज का जो निफ्टी का सेशन है वो आपको अपकमिंग ट्रेंड के बारे में एक बहुत ही खुला साफ सुथरा इंडिकेशन देने वाला। अगर निफ्टी ने आज रिवर्सल नहीं दिया और यहाँ से रिवर्ट नहीं होता है, then हमें अपकमिंग सेशंस में निफ्टी में दस हज़ार सात सौ तक के लेवल्स देखने को मिलेंगे, जो कि इसका एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हम नहीं कह पाएंगे, क्योंकि अगर दस हज़ार सात सौ तक पहुंचा तो वीकनेस और बढ़ेगी और फिर निफ्टी दस हज़ार दो सौ, दस हज़ार तीन सौ तक भी जा सकता है। तो उसके लिए हम लोग डिनाई नहीं करेंगे अभी, ठीक है। तो आज के सेशन का हम लोग वेट करेंगे, सेकंड हाफ तक बहुत ज़्यादा पिक्चर क्लियर हो जाएंगी, यूरोपियन मार्केट ओपन हो जाएगा, कैसा यूरोपियन मार्केट खुलेगा उसके उसके हिसाब से इंडियन मार्केट में कितने रिफ्लेक्शंस आते हैं, कितनी रिकवरी आती है नहीं आती है, वो हमें सेकंड हाफ में पता चलेगा। बट फिलहाल Nifty ten thousand nine hundred seventy two के लेवल पर ट्रेड कर रहा है, फ्लैट ऑलमोस्ट ट्रेड कर रहा है अभी। और आज भी येस बैंक की बात करेंगे तो लगभग सेवन परसेंट डाउन है वन एटी एट पॉइंट सिक्स के लेवल पर। और येस बैंक का जो क्रूशल अगर मैं एग्जिट स्टॉप लॉस बात करूं तो वन सेवेंटी फाइव का है ऑन the closing chart.
ठीक है। मारुति मारुति में सेवेंटी फाइव एटीन का लेवल चल रहा है। काफ़ी पैनिक मारुति में क्रिएट हो चुका है लोगों के लिए, क्योंकि लोगों ने बहुत हाई रेट्स पे लिए हुए हैं। मारुति का जो बॉटम बेस बन रहा है डेली चार्ट्स पे, वो बन रहा है सेवेंटी फोर फिफ्टी का, यानी सेवेंटी फोर फिफ्टी के नीचे अगर मारुति गया, क्लोजिंग दे दी, तो फिर आपको सेवेंटी टू हंड्रेड पर मारुति को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये मारुति और येस बैंक के बारे में बात की, बाकी तो डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक्स है उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। निफ़्टी के चार्ट के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। सो निफ़्टी के चार्ट क्या बोल रहा है ये आप देखिएगा यहाँ पर। तो ये पूरा डेली चार्ट है निफ़्टी का, और यहाँ पर आप देखेंगे कि दस हज़ार नौ सौ पैंतीस को एक फरवरी दो हज़ार अठारह को ब्रेक किया था आ, मार्केट ने, और उसके बाद दस हज़ार का लेवल टच किया था मार्केट ने। आप समझ लीजिए मैं आपको क्यों बता रहा हूँ ये चीज़ें, क्योंकि सेम ट्रेंड अगेन रिपीट हो सकता है अगर ऐसा दोबारा हुआ तो। यहाँ पर एक फरवरी दो हज़ार अठारह को, जैसा कि हम सभी को पता, बजट सेशन के बाद एक बड़ी गिरावट देखने को मिली थी हम सभी को, बट उस वक्त निफ़्टी ने अपना पीक टच किया था ग्यारह हज़ार एक सौ इक्यावन का, एक सौ पचास एक सौ पैंतीस के आसपास। एंड वहाँ से चूंकि ज़्यादा ऊपर नहीं था तो ऑलमोस्ट सौ दो सौ पॉइंट की के बाद ही उसने अपना जो है वो सपोर्ट जो था ten thousand nine thirty five का वो ब्रेक कर दिया था। और वहाँ से आप देखेंगे कि एक गिरावट का दौर चला, ठीक है, और कहाँ पर आया, दस हज़ार के लेवल पे आया। उसके बाद एक फरवरी से लेके मार्केट तकरीबन दस जुलाई तक same ten thousand nine thirty five के नीचे ट्रेड करता रहा और ऊपर नीचे जिगजैग चलता रहा। यहाँ से देखिए आप, यहाँ पर बॉटम टच कब किया था, twenty third March two thousand eighteen को दस हज़ार का लेवल टच किया, इवन उससे भी लोअर थोड़ा सा उन्नीस बीस। उसके बाद जब आप देखेंगे टेंथ ऑफ जुलाई के बाद मार्केट ने आ, जब इलेवेंथ ऑफ जुलाई आया तो मार्केट ने अपना, बल्कि और ट्वेल्थ को हम आते हैं, ट्वेल्थ ऑफ जुलाई की बात करते हैं हम लोग, दस one just a moment,
अरे चिंटू तो दिमाग से खराब कर लेते।
tenth of July eleven July को हाई जो टच किया था ten thousand nine seventy six touch किया था इलेवन जुलाई को। उसके उसके बाद इलेवन थाउजेंड के ऊपर उसने ट्रेड किया ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को। एंड उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ से देखिए इसने इस लेवल पर पॉइंट पर ये जो आप देख रहे हैं एक हैमर, बॉटम हैमर करके, इसको देखिए आप, लॉन्ग लेग्ड दोजी टाइप की कैंडल है जिसने दस हज़ार नौ सौ पैंतीस के स्तर को तोड़ने का प्रयास किया बट नहीं कर पाया। एंड उसका फिर से एक नीचे की तरफ ट्रेड हमें देखने को मिला। एंड उसके बाद अगेन ये थर्टीन जून को ट्राई किया बट दस हज़ार नौ सौ पैंतीस को नहीं तोड़ पाया। Then वापस उसके बाद डाउन साइड आ गया और दस हज़ार पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के लेवल पे आया। एंड उसके बाद से देखिए जब चलना शुरू किया तो बारह जुलाई को इसने अपना ग्यारह दस हज़ार नौ सौ पैंतीस के लेवल को तोड़ के ग्यारह हज़ार का लेवल क्रॉस कर दिया बारह जुलाई को। एंड बारह जुलाई के बाद भी इसने कई सेशन में लगातार एक दो तीन चार पाँच छः, करीब छः से सात सेशन लगभग सात सेशंस में इसने दस हज़ार नौ सौ पैंतीस के स्तर को तोड़ने की कोशिश करी, नीचे की तरफ ड्रैग करने की कोशिश की, बट जो बायर्स थे वो बुलिश थे और उन्होंने उसको तोड़ने नहीं दिया। एंड अगेन आप देखेंगे उसके बाद मार्केट ने एक अपसाइड स्टार्ट किया और मार्केट अपने पीक पे पहुंचा लगभग ग्यारह हज़ार सात सौ साठ के लेवल पर, तकरीबन तकरीबन तिरसठ। और उसके बाद एक बड़ा बिग फॉल जनरेट हुआ। आप देख सकते हैं बड़ी बड़ी कैंडल्स गिरावट की, लाल लाल रेड रेड, जो ये इंडिकेशन कर रही है एक बड़े फॉल की तरफ। यहाँ से twenty eighth August, twenty ninth August, thirty August, thirty first August and third of September, ये पांच कैंडल लगभग ऑलमोस्ट अपना हाई इन्होंने ग्यारह हज़ार सात सौ तिरसठ को मेंटेन किया, लेकिन नीचे गिरती गई कंटिन्यूसली। और वहां से एक ड्रास्टिक फॉल आया जिसने मार्केट में अगेन ten thousand nine thirty five को दोबारा से बॉटम फॉर्मेशन में बना लिया। यहां पर आप देखेंगे दोबारा बॉटम बन चुका है, यानी कि वो जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था जो कि इन्होंने कई बार अटेम्प्ट के बाद तोड़ा था निफ्टी ने, वो अगेन उसी लेवल पे है और वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बन चुका है। जो पहले रेजिस्टेंस था इंपॉर्टेंट ten thousand nine thirty five का, कि कब कब था, दो बार था, देखिए एक बार पंद्रह मई को और दूसरी बार तेरह जून को। दोनों ही बार जब ये नहीं तोड़ पाया तो नीचे की तरफ गिरा दस हज़ार चार सौ, दस हज़ार पाँच सौ की रेंज में। और सेम डे अब आप सेम लेवल अब अगेन ये बड़ा सपोर्ट बन रहा है। और कंडीशंस को देखिए, मार्केट की कंडीशंस को लगातार एक दो तीन चार पाँच पांच बड़ी जबरदस्त बीरिश कैंडल्स मार्केट में इतना ह्यूज नेगेटिव सेंटिमेंट्स, डिफॉल्ट्स का, पूरी हाउसिंग सेक्टर, पूरा फाइनेंस सेक्टर डूब का मतलब टूट के जमीन पे आ जाना, उसके बावजूद भी निफ्टी ने अपना लो तो जरूर टच किया दस हज़ार आठ सौ सत्तर का, लेकिन क्लोजिंग दस हज़ार नौ सौ पैंतीस के नीचे नहीं दी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है समझने वाली। क्यों? क्योंकि यही चीज बताती है कि कहां पर जो मजबूत सपोर्ट है, यानी कि अगर इसको टूटा तो बड़ी हैवी सेलिंग्स आने के चांसेस बनेंगे, सप्लाई बढ़ जाएगी अगर दस हज़ार नौ सौ पैंतीस टूटा, और सप्लाई बढ़ी तो डिमांड घटेगी, डिमांड घटेगी then price धड़ाम हो जाएगा। तो रिमेंबर मी, जो भी मैं बात आपको बता रहा हूं उसको ध्यान रखिएगा और इसको आप पूरी तरीके से नोट डाउन कर लीजिएगा, नहीं तो आपको बड़े घाटे भी उठाने पड़ सकते हैं या आप पैनिक में अपनी उन अच्छी होल्डिंग्स को भी बेच देंगे जो अगर यहां से रिवर्सल आ गया तो जितनी तेज गिरे हैं उससे ज़्यादा तेज वो रिकवर भी करने के मादा रखते हैं। So ten thousand nine thirty five is the most important and crucial support level on the daily chart. अगर आज की तारीख में market ten thousand nine hundred thirty five के नीचे की क्लोजिंग आ जाती है तो आप समझ लीजिए कि फिर मार्केट में और भी ज़्यादा फॉल हमें दस हज़ार सात सौ तक देखने को मिल सकते हैं अगर क्लोजिंग आ जाती है, यानी कैंडल का फॉर्मेशन आ जाता है। नीचे जाना और फिर फ्लक्चुएट करके ऊपर जाना is not the way.
सपोर्ट ब्रेक कब होता है? जब till three thirty end of the market, जब मार्केट क्लोजिंग हो जाती है उसके बाद आपको, जब आज का सेशन क्लोज हो जाए और आपको लगे दिखे कि निफ्टी ten thousand nine hundred thirty के नीचे है, तब मंडे ऑनवर्ड आपको ये एक्शन लेंगे, चाहे वो एग्जिट का चाहे वो होल्डिंग का। तो आज पेशेंटली वॉच कीजिए, कीप वॉचिंग ओनली, कोई भी फ्रेश ट्रेड मत उठाना अभी जब तक ट्रेंड क्लियर नहीं हो जाए। सेकंड हाफ हमें बहुत मदद करने वाला है आज का, ये बताएगा कि क्या निफ्टी का ट्रेंड बनने वाला है, क्या निफ्टी ऊपर जाएगा या वापस नीचे की तरफ आएगा। यहां पर देखिए, एक कैंडल, दो कैंडल, तीन, चार, पांच और छह, लगातार छह सेशन में मार्केट ने बियरिश से बियरिश मार्केट में जहां पर स्टॉक्स जो है पचास साठ परसेंट तक टूट चुके हैं, उस कंडीशन में भी मार्केट ने ten thousand nine thirty five के लेवल को सस्टेन करके रखा हुआ है। Then अब आप समझिएगा कि क्या यहां से आगे हो सकता है। अगर रिकवर हो गया यहां से, then definitely एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर। सो गाइस गेट रेडी और पेशेंटली बात कीजिए। हम लोगों को देख रहे हैं कहीं ना कहीं निफ्टी कोशिश कर रहा है इलेवन थाउजेंड के लेवल की तरफ जाने के लिए, और इस वक्त निफ्टी लगभग उन्नीस पॉइंट प्लस में आ चुका है और ये एक पॉजिटिव सेंटिमेंट को इंडिकेट करता है और बताता है कि मार्केट में जो बियर्स हैं वो कमजोर होते चले जा रहे हैं और बुल्स थोड़ी मजबूती लाने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर एक बार बियर्स की ग्रिप छूट गई तो फिर बुल्स मार्केट को बहुत तेजी से शार्पली ऊपर लेके जाएंगे, क्योंकि ऑलमोस्ट बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं मार्केट के जो कि अपने बॉटम लेवल पर आ चुके हैं। सो गाइस गेट रेडी और आप देखते रहिए हमारे चैनल को। और आज हमने जो एनालिसिस करके आपको निफ्टी के ट्रेंड के बारे में बताया उस पर आप भी नजर बनाकर रखिए। दस हज़ार नौ सौ पैंतीस is the most important and the crucial support on the daily chart. और आज चूंकि डे क्लोज हो रहा है, वीक क्लोज हो रहा है, मंथ क्लोज हो रहा है, क्वार्टर क्लोज हो रहा है और हाफ ईयरली सभी की क्लोजिंग हो रही है, आप समझ लीजिएगा। तो आज एक ऐसा इंपॉर्टेंट डे है जो कि निफ्टी की आने वाली चाल को बताने वाला है। डे, वीक, मंथ, क्वार्टर सभी आज बदल रहे हैं और इवन हाफ ईयरली भी। तो डेली चार्ट बदलेगा, डेली कैंडल बदलेगी मंडे को, वीकली कैंडल बदलेगी मंडे को, मंथली कैंडल बदलेगी मंडे को, क्वार्टरली कैंडल बदलेगी मंडे को और हाफ ईयरली कैंडल बदलेगी मंडे को। So today is the deciding day for the Nifty. So keep watching, have patience, panic मत होइए, किसी भी तरह का न्यूज़ चैनल को फॉलो मत कीजिए। इस वक्त आप ऑलरेडी पैनिक में हैं। अगर आप न्यूज़ चैनल्स को फॉलो करेंगे then और पैनिक में हो जाएंगे। अगर आपको न्यूज़ चैनल्स देखने हैं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए, न्यूज़ेस के लिए, then please You know आप अपने टीवी को म्यूट साउंड पे चलाइए, क्योंकि अगर आप म्यूट साउंड पे चलाएंगे तो आपको जो लेटेस्ट न्यूज़ है केवल उनके बारे में अवेयरनेस मिलेगी, लेकिन वो जो वहाँ बैठ के डिबेट्स कर रहे हैं, अपने दिमाग का यूज़ कर रहे हैं, लोगों के अंदर और पैनिक जनरेट कर रहे हैं, उनकी बातें आपको सुनने में नहीं आएंगी और आप एटलीस्ट और ज़्यादा पैनिक नहीं होंगे। सो, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में जल्दी फिर मुलाकात करता हूं मैं आप सभी के साथ कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से, और अगर आप लोग पहली बार चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल का आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जैसे ही मैं दूसरा वीडियो अपलोड करूं आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप वीडियो को सही समय पर देख पाएँ और सही डिसीजन ले पाएँ। So guys thank you, thank you for watching. Next video में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए मनी ट्री चैनल।